कुश्चन एक गर रहे है कि let c be a circle with a center o and a radius 5 cm let pq be a tangent to the circle and a be the point of tangency let b be a point on pq such that the length of a is 12 cm if the line joining o and b intersect the circle at r find the length of pr सबसे पहले हम यहां से एक circle को draw करते हैं ठीक है यह आपके पास रहा circle यह आपके पास रहा एक circle इसमें बोला गया है क्या कि pq क्या एक tangent है आपके पास एक tangent है तो भी यहां से draw करता हूं कि pq क्या आपके पास एक tangent है कुछ इस तरीके से इसका center में यहां से लेता हूं यह राज center इसको उसने बुल रखा है c और यह क्या है पी और यह क्या क्यूंड एक tangent है one a the 80's 평yal पोइंट टेंजनज़ कहने कि पोइंट कई याँ टेंजनजेंसि कर फोईंट यह है और वी मेंखिए प 여기서 और हमें यह आखिए जाता है कि इसको इसा मिलाया जाता है और देख लेते हैन इसको इसा मिलाया जाता है इसको यहां पर मिला जाता है और AB का लेंद कितना है 12 है यह लेंद कितना आपका 12 है और यह आपका रेडियस है यहां से लेकर यहां तक रेडियस है ठीक है और रेडियस इन्होंने दे रखा है कितना 5 सेंटीमेटर अगर मैं इस लाइन को जोइन करूंगा तो यह रेडियस हो साइड को पता लगाने के लिए कि सी और बी का लेंद कितनी हो जाएगी 13 सेंटीमीटर और सी और इस पॉइंट को मैं मान लू क्या मान लू वह मान लेता हूं तो दिया ही ठीक है कि वह यहां पर दे रखा है कि इसको मैं कुछ और मानता हूं ठीक है आर मानता हूं यह ठीक है तो र कि लेंथ 35 हैं और ओर बी आर की लेंथ तो जाए कितना आपका आठ सेंटीमिटर टरू सTalk Gas झाल झाल